नमस्कार, मैं हूं अलाउद्दीन खान और आप देख रहे हैं NSTV BIHAR. BIHAR सरकार के वन एवं पर्यावरण जलवायु परिवर्तन मंत्री नीरज कुमार बबलू ARARIA के बायोडायवर्सिटी पार्क पहुंचे, जहां उन्होंने मीटिंग हॉल में अपने विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की और फिर बायोडायवर्सिटी पार्क का निरीक्षण भी किया। इस मौके पर मंत्री ने कहा कि जिस तरह CM Nitish Kumar eco tourism को बढ़ावा दे रहे हैं, जिस तरह राजगीर पर फोकस कर रहे हैं, उसी तर्ज पर यह ARARIA का राजगीर है, इसे और भी डेवलप किया जा सकता है। मंत्री ने कहा कि ARARIA को जल्द ही BIHAR का दूसरा चिड़ियाघर का तोहफा मिलने वाला है। रानीगंज के वृक्ष वाटिका को चिड़ियाघर और उसी में 10 एकड़ में बंदर बागीचा बनाने का प्लान है। मंत्री ने अपनी पत्नी के साथ कुसियार गाँव पार्क में पौधे भी लगाए।
कुसियार गाँव हम लोग स्पेशली आए हैं विजिट करने के लिए। हमारा क्षेत्र भी यहाँ से बगल में है, पड़ोस में है, पड़ोसी क्षेत्र पड़ोसी जिला होने के नाते हम इस इलाके में आए हैं और जो भी हमारा वन क्षेत्र है वैसे तो हम विजिट करने का प्रयास कर रहे हैं पूरे राज्य भर में, लेकिन जैसे राजगीर को माननीय मुख्यमंत्री जी विशेष तौर से फोकस कर रहे हैं तो हम लोग चाहेंगे कि हमारा राजगीर यहीं ARARIA में हो और इसको हम लोग विशेष तौर पर फोकस करेंगे। जो भी ये टूरिस्ट प्लेस बनाया गया है, पार्क बनाया गया है, कोरोना की वजह से हम समझते हैं कि लगभग डेढ़ साल हो गया है, लोग नहीं आ पा रहे हैं, तो इसको एकदम जितना जल्द हो सकता है प्रयास करेंगे कि छः महीने के अंदर इसको हम लोग पूरा रेनोवेशन कराएंगे और बेहतर व्यवस्था करेंगे और जो भी यहाँ बेहतर व्यवस्था में नया कुछ करना पड़ेगा हम वो सबका रूपरेखा तैयार करते हैं और इस जगह को निश्चित रूप से बहुत ही शानदार बनाया जाएगा। उत्तर BIHAR का सबसे बढ़िया टूरिस्ट प्लेस हम लोग इसको बनाएंगे और फॉरेस्ट एरिया को भी डेवलप करेंगे, ये प्रयास रहेगा। अभी हम हर चीज़ को देखें, मेडिसिनल प्लांट भी अभी यहाँ लगा हुआ है, नक्षत्र वन है, आप देख रहे हैं कि पूरा इस पार्क के बीच से कैनाल निकला हुआ है, फाउंटेन है, रेस्ट हाउस है। तो इन तमाम चीज़ों को और हम क्या बेहतर कर सकते हैं। बच्चों के लिए कुछ अलग से चिल्ड्रन पार्क का व्यवस्था यहाँ पर कराएंगे, बच्चों के लिए कुछ गेम्स जो होता है, शूटिंग, स्विमिंग का भी व्यवस्था हम लोग कोशिश करेंगे, आर्चरी का व्यवस्था करेंगे। इस एरिया को पूरी तरह एक बड़ा टूरिस्ट प्लेस के रूप में डेवलप डेवलप करने का प्रयास करेंगे।